हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं digestive system. तो हमारा digestive system क्या है, जो कि हमारे खाने को पचाता है। सिंपल शब्दों में हम यही बोलेंगे। तो डाइजेशन क्या होता है, जो कॉम्प्लेक्स फूड सब्सटेंस को कन्वर्ट कर देता है इनटू सिंपल फूड सब्सटेंसेस। यानी कि हमारे खाने में शुगर है, कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, प्रोटीन्स हैं, सब कुछ है हमारे खाने में, तो वो उनको ब्रेक करके सिंपल सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देता है, जो कि हमारी बॉडी के लिए यूजफुल होती है, जिन्हें कि हमारी बॉडी एब्जॉर्ब करके अपने फंक्शंस में यूज कर लेती है। तो इसकी प्रोसेस में क्या होता है, obtain energy for growth, repair of the body. तो इन सब चीज़ों से क्या मिलती है, बॉडी को एनर्जी मिलती है। वो उसे कहाँ यूज करती है, रिपेयर ऑफ बॉडी में और बॉडी की ग्रोथ के लिए। तो इसमें क्या प्रोसेस होती है डाइजेशन में, हमारा होता है इंजेशन, सबसे पहले कि फूड को खाना, ठीक है। उसके बाद डाइजेशन, हमारी पूरी एलिमेंट्री कैनाल में डाइजेशन चलता है फूड का। उसके बाद हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का एब्जॉर्प्शन होता है, जो भी यूजफुल प्रोडक्ट होते हैं। उसके बाद एसिमिलेशन होता है और फिर उसके बाद वेस्ट प्रोडक्ट को एक्सक्रीट कर दिया जाता है। तो इस प्रोसेस में हम देखते हैं human digestive system, इसकी एलिमेंट्री कैनाल के बारे में सबसे पहले। तो एलिमेंट्री कैनाल क्या है, माउथ टू एनस एक ट्यूब होती है जो अलग अलग ऑर्गन्स में डिफाइन होती है, उसी को पूरी को हम कहते हैं हमारी एलिमेंट्री कैनाल। ये लगभग 9 मीटर्स की होती है। ओके, तो एलिमेंट्री कैनाल के अंदर क्या क्या आता है, हमारा माउथ, बक्कल कैविटी यानी कि जो हमारा ये दांतों के अंदर वाला पार्ट है, उसके बाद हमारी ईसोफेगस ट्यूब, और फिर उसके बाद हमारा स्टमक, उसके बाद small intestine, large intestine and anus. ये है हमारी एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स। और इन सब के साथ ना, इन एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स में डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती है हमारी, जो क्या करती है, डाइजेशन में हेल्प करती है। वो हमारे एंजाइम रिलीज करती है जो कि फूड सब्सटेंस को ब्रेक करने में हेल्प करते हैं। तो हमारी डाइजेस्टिव ग्लैंड्स कौन कौन सी होती है, सलाइवरी ग्लैंड जो कि हमारी मुंह में होती है। ओके, नेक्स्ट है हमारी डाइजेस्टिव, यानी कि हम ये हमारी होती है स्टमक में। स्टमक में हमारी बहुत सारी ग्लैंड्स होती हैं। लीवर एक ग्लैंड है, सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड हम बोलते हैं लीवर को। ओके, पेनक्रियाज, ये सब क्या करते हैं, ये इंटेस्टाइनल ग्लैंड, गॉल ब्लेडर, ये सब क्या करते हैं, हमारे एंजाइम रिलीज करते हैं। वो एंजाइम क्या करते हैं, वो एंजाइम हेल्प करते हैं फूड के डाइजेशन में, उसे ब्रेक करने में। तो हम स्ट्रक्चर के उससे देखते हैं कि हमारी एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स क्या क्या है। तो ये हमारा digestive system, सबसे पहले हमारा ये माउथ, माउथ के बाद हमारी सलाइवरी ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं माउथ में ही, उसको हम बक्कल कैविटी कहते हैं, ठीक है। कैविटी यानी कोई भी एक होल हो स्पेस, खाली स्पेस, तो हमारे माउथ को हम कहते हैं बक्कल कैविटी। उसके बाद जो ये ट्यूब होती है इसको हम कहते हैं ईसोफेगस, ओके, जिसके अंदर से खाना जाता है स्टमक में। स्टमक आ गया नेक्स्ट, और यहाँ हमारा प्रेजेंट होता है ये लीवर। लीवर क्या है, हमारा लार्जेस्ट लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारी लीवर। लीवर के पास ही एक कॉर्नर पे सिचुएटेड होता है हमारा गॉल ब्लेडर। ओके, अब नेक्स्ट इन तीनों की डक्ट्स, मतलब ये सेम जगह अपना सीक्रेशन छोड़ती हैं, जो कि मिक्स होके सारा जाता है कहाँ, स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट में। ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट है जिसको हम बोलते हैं ड्यूडेनम। स्मॉल इंटेस्टाइन आगे जाके फोल्ड्स होती है, तो इन ये जो फोल्ड्स हैं, जो स्टार्टिंग वाले फोल्ड्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं जेजुनम, और जो सबसे लास्ट पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का उसे कहते हैं हम इलियम। ठीक है, तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट्स हैं ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। उसके बाद हमारी होती है स्मॉल इंटेस्टाइन। खाना सबसे ज्यादा डाइजेशन फूड का कहाँ होता है? हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में। उसके बाद जो हमारा ये एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, व्हाट हमारे फूड मटेरियल में जितने भी इंपॉर्टेंट सब्सटेंस होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन उन्हें एब्जॉर्ब कर लेता है। उसके बाद ये जाता है हमारा जो भी वेस्ट बचता है वो चला जाता है हमारा लार्ज इंटेस्टाइन में। ओके, ये है हमारी लार्ज इंटेस्टाइन। इसके भी तीन पार्ट होते हैं, असेंडिंग कोलोन बोलते हैं हम इसे, इसे ट्रांसवर्स कोलोन, और जो ये नीचे वापस आ रही है इसे डिसेंडिंग कोलोन। ओके, उसके बाद ये लास्ट का पार्ट, जो लार्ज इंटेस्टाइन के लास्ट वाला पार्ट है, इसको बोलते हैं हम रेक्टम, और सबसे जो लास्ट में पार्ट है इसको बोलते हैं हम एनस। तो ये है हमारी complete alimentary canal from mouth to anus. ये होती है लगभग 9 मीटर्स की, इसको बोलते हैं हम एलिमेंट्री कैनाल। अब नेक्स्ट हम इसके एक एक करके पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। हम स्टार्ट करेंगे बक्कल कैविटी से, एंड उसके आगे हमारा ईसोफेगस, स्टमक, सबके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट हम सबसे पहले देख लेते हैं बक्कल कैविटी के बारे में। ओके, तो बक्कल कैविटी क्या है? जैसे कि ये मान लो हमारा माउथ है, माउथ में क्या होता है कि जैसे कि ये टंग है, तो टंग लिफ्टेड अपवर्ड, तो ये जो दिखाया गया है ये सबको पता होगा, हमारी टंग जैसे हम ऊपर करके देखते हैं तो एक मस्कुलर सी स्ट्रक्चर होती है, इसको बोलते हैं हम लिंगुअल फ्रेन्युलम। ठीक है, by which tongue is attach, इसी के थ्रू क्या होती है हमारी टंग अटैच रहती है नीचे से। ठीक है, उसी के पास क्या होता है, opening of duct of submandibular glands, यहाँ पर प्रेजेंट होती है हमारी जो ये दो हैं सब मैंडिबुलर ग्लैंड्स। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, अगर हम अपनी जीभ से ऊपर टच करके देखें दांतों के थोड़ी सी पीछे, तो वहां पे क्या होता है, हार्ड सरफेस होता है, हम उसको बोल देते हैं हार्ड पैलेट। और इसी के पीछे थोड़ा और अगर हम जीभ को पीछे ले जाके देखें तो वो हार्ड से सॉफ्ट की तरफ कन्वर्ट होता जाता है, उसको क्या बोल देते हैं हम, सॉफ्ट पैलेट। ठीक है, और जब पीछे हम पूरा अगर अपना माउथ ओपन करके देखें तो पीछे एक स्ट्रक्चर दिखाई देती है हमें ऐसी कुछ लास्ट में हमारे टॉन्सिल्स के बीच में, इसको हम बोलते हैं यूव्यूला। ठीक है, UVULA, uvula. Uvula क्या करता है, जब हम खाना खाते हैं तो ये इंटरनल नोस्ट्रिल्स और यूस्टेशियन ट्यूब को ना बंद कर देता है, क्लोज कर देता है। कैसे? जब हम फूड इनगल्फ करते हैं यानी खाते हैं तो उसके प्रेशर से थोड़ी पीछे हो जाता है। तो अगर हम इसका ऐसे करके साइड व्यू देखेंगे तो यहाँ से हमारी नोज वाली ट्यूब आई हुई होती है, ये है हमारा माउथ, और यहाँ से हमारी ईयर वाली ट्यूब होती है, यूस्टेशियन ट्यूब, और यहाँ कहीं हमारा यूवुला होता है। ठीक है, तो जैसे हम खाना खाते हैं तो इस पे प्रेशर से ये इनको बंद कर देता है जब हम खाने को निगलते हैं उस टाइम पे, ताकि जो हमारा खाना है वो बैक नोज में या ईयर की ट्यूब में ना जाए, तो उसमें हेल्प करता है यूव्यूला। ओके, और जो हमारी जीभ होती है ये पीछे ना अटैच होती है किससे, हमारी हायोइड बोन से। एक यू शेप्ड बोन होती है जीभ के लास्ट में, जिससे कि हमारी ये जो जीभ है वो अटैच होती है। इसको नेक्स्ट है हमारा टंग। तो क्या है ये एसेसरी डाइजेस्टिव ऑर्गन, यानी कि जो डाइजेशन में हेल्प करता है। एसेसरी मीन्स जो सहायक होता है, हेल्प करता है। कैसे हेल्प करता है? इसके पास होती है म्यूकस मेम्ब्रेन। म्यूकस मेम्ब्रेन का काम क्या है, जो कि सिक्रेट करती है हमारा म्यूकस। ठीक है, जो हमारा म्यूकस सिक्रेट करती है। म्यूकस से क्या होता है कि जो भी हमारा खाना होता है हम खाते हैं, ये उसे चिकना बना देती है ताकि फूड आगे ऑर्गन्स में, आगे हमारी इसोफेगस में आराम से जा सके और स्टमक में। तो नेक्स्ट हमारा attach to hyoid bone U shaped. हमारी टंग के पीछे एक हायोइड बोन होती है जिससे कि हमारी टंग अटैच होती है। ठीक है, highly muscular glandular sensory structure, muscular structure है ये। ठीक है, सेंसरी स्ट्रक्चर है, हमें पता चलता है टच का, टेस्ट का। ठीक है, हेल्प इन इंजेशन, खाने को निगलने में हेल्प करती है। मैस्टिकेशन, चबाने में, क्योंकि जीभ से ये दांतों की तरफ हमारे खाने को भेजते हैं तो उससे दांत फिर इस पे एक्शन करते हैं, तो मैस्टिकेशन में हेल्प करती है। टेस्टिंग, टेस्ट बड्स होती है हमारी जीभ पे, उसकी वजह से टेस्ट आता है खाने का। स्वेलिंग, तो स्वेलोइंग यानी कि निगलने में हेल्प करती है। और स्पीच, बोलने में। नेक्स्ट है हमारा टेस्ट बड्स। तो ये हमारी होती है जीभ, टंग, इसमें कई सारी टेस्ट बड्स होती है प्रेजेंट, जिसकी वजह से हमें किसी भी खाने का स्वाद पता चल पाता है। ठीक है, टेस्ट आता है किसी भी खाने में। तो फर्स्ट हम देखते हैं सरकमवैलेट पेपिले। ये होते हैं सबसे लास्ट में, इस तरह से वी शेप्ड में अरेंज होते हैं कुछ 12 पेपिले। तो इनमें क्या होता है, टेस्ट बड्स होती हैं। इसमें हमारा 100 से 300 टेस्ट बड्स प्रेजेंट होती हैं ईच पेपिले में। नेक्स्ट है हमारा फंजी फॉर्म पेपिले। ये मशरूम शेप्ड होते हैं, थोड़े पॉइंटेड से, ये पूरी आगे सरफेस पे टंग के प्रेजेंट होते हैं।
Fungiform papillae, mushroom shaped. इनमें भी हमारी लगभग 5 to 6 taste buds होती हैं ईच हमारे फंजीफॉर्म पेपिले में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फोलिएट पेपिले, जो साइड में ये इस तरह से दोनों साइड लेटरल साइड्स पे प्रेजेंट होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं फोलिएट पेपिले। फोलिएट पेपिले क्या होते हैं कि इनमें ना टेस्ट बड बचपन में होती हैं। जो हमारी टेस्ट बड्स होती हैं वो बचपन में प्रेजेंट होती है, धीरे धीरे एज के साथ ये डीजनरेट हो जाती हैं। तो एडल्ट्स में जो फोलिएट पेपिले हैं इनमें टेस्ट बड नहीं होती, बचपन में होती है, present on lateral margins. Next है हमारा फिलीफॉर्म पेपिले। फिलीफॉर्म पेपिले भी हमारा पूरी हमारी जीभ के सरफेस पे प्रेजेंट होता है। क्या होता है, पॉइंटेड स्ट्रक्चर सी होती है, have tactile surface, increase friction between tongue and food. यानी कि ये थोड़ी सी ऐसे टेक्टाइल सी स्ट्रक्चर होती है, खुरदुरी टाइप की स्ट्रक्चर, जिससे क्या होता है कि फ्रिक्शन बन पाता है खाने के बीच में और टंग के बीच में, जिससे कि वो आराम से उसे चबा सके दांत अच्छे से और वो उसे पूरा बोलस टाइप में कन्वर्ट कर सके। ओके, तो ये थे हमारे टेस्ट बड जीभ के बारे में। Okay, thank you.